नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो पे लगाएंगे Pie chart. दोस्तों यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा क्वेश्चन नंबर छियालीस से लेकर पैंतालीस के बीच में हमारे क्वेश्चन दिए गए हैं पाँच। यहाँ पर हमें लगाना है। सभी लोग पेन कॉपी लेकर बैठ जाइए और ईमानदारी से इसको सॉल्व करिए। यहाँ पर देखिए दिया गया, यहाँ दिया गया Pie chart भवन के निर्माण में विभिन्न मदों पर आई लागत के वितरण को दर्शाया गया है। भवन निर्माण पर आई लागत का वितरण यहाँ पर सब कुछ लिखा हुआ है, आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। यहाँ पर हम आपको पढ़ के बता दे रहे हैं, इमारती लकड़ी छत्तीस डिग्री है, मजदूरी नब्बे डिग्री है, सीमेंट बहत्तर डिग्री है, ईंटें जो है चौवन डिग्री है, लोहा भी हमारा चौवन डिग्री है और पर्यवेक्षण चौवन डिग्री है। उम्मीद है ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अब चलिए थोड़ा क्वेश्चन को हल्का सा छोटा करते हैं, तभी आपको अच्छे से दिखेगा। चलिए अब दिख रहा होगा। तो यहाँ पर देखिए पूछा गया है, यदि भवन निर्माण पर आई कुल लागत, यहाँ पर कितना लिखा हुआ है, इसको कितने जीरो में, पाँच जीरो में, यानी पंद्रह लाख। यदि भवन निर्माण पर आई कुल लागत पंद्रह लाख रुपया हो तो मजदूरी पर कितनी धनराशि खर्च हुई है? सवाल समझ गए होंगे, जवाब दीजिए। मजदूरी पर पूछा गया है तो सबसे पहले हम मजदूरी पे पहुंचेंगे तो मजदूरी का तो हमारा नब्बे डिग्री है, तो यहाँ पर जो आपका ये पंद्रह लाख दिया हुआ है, यानी कितना दिया हुआ है, पंद्रह लाख दिया हुआ है। पंद्रह लाख का मजदूरी वाला जो डिग्री है ना, इसको ऐसे ऊपर लिखेंगे। और यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जब भी डिग्री में दिए होते हैं ना, तो आपको बेस में यानी हर में टोटल तीन सौ साठ डिग्री लिखना है, क्योंकि टोटल हमारा ये कितना होता है, तो टोटल हमारा तीन सौ साठ होता है, इसलिए हमें तीन सौ साठ लिखना पड़ता है। अब जीरो से जीरो आप कहेंगे काट दीजिए, नौ चौको छत्तीस होता है। अब इसी को सॉल्व कर लीजिए, चार से भाग कर दीजिए, चार त्रिका बारह और चार सत्ते अट्ठाईस, चार पंचे बीस, यहाँ पर तीन जीरो आएंगे, यानी यहाँ पर तीन सौ पचहत्तर ट्रिपल जीरो कहाँ पे लिखा हुआ है, तीन सौ पचहत्तर triple zero option number D लिखा हुआ है। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, राइट आंसर। उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ गई होगी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखते हैं, भवन निर्माण पर आई लागत का विवरण दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो यहाँ पर हम लगाने की कोशिश करते हैं। आप चाहे तो ऑप्शन देख लीजिए एक बार। ऑप्शन आपके दिए गए हैं पचास परसेंट, थोड़ा सा वो छोटा कर देते हैं, चलो अब सही है। <clears throat> अब दिख रहा होगा अच्छे से। ईंटों, लोहे तथा सीमेंट पर कुल मिलाकर व्यय हुई धनराशि भवन निर्माण पर आई कुल लागत की कितनी प्रतिशत है? सवाल आपने समझ लिया होगा। देखो ईंट, लोहा और सीमेंट, यहाँ पर तीनों चीज़ों को पहले जोड़ लीजिए। ईंट ये है, लोहा ये है और सीमेंट इतना है, सबको जोड़ लीजिए, आपका कितना आएगा, चार दो छः, चार चार आठ दो दस, यानी दस आएगा। और यहाँ पर सात पाँच बारह, पाँच सत्रह, यानी एक सौ अठारह आ गया, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखो पूछा गया है व्यय हुई धनराशि भवन निर्माण पर आई कुल लागत की कितनी प्रतिशत है। अब देखो ये तो एक तो तरीका होता है कि पहले आप एक सौ अस्सी बटे तीन सौ साठ जो टोटल दिया था, टोटल दिया था ना इसके पहले भवन निर्माण में, यहाँ पर दिया हुआ था, देख लो यहाँ पे दिया हुआ था टोटल, ये ये दिया हुआ था टोटल, दिया हुआ था ना भवन निर्माण पर कुल लागत एक लाख पंद्रह लाख थी। तो देखो एक तो तरीका आपके पास ये वाला है कि यहाँ पर देखो एक तरीका आपके पास ये है कि इनका जो डिग्री में आएगा टोटल सबको जोड़ लीजिए, बटे तीन सौ साठ लिख के और पंद्रह लाख का निकाल लीजिए, जितना आएगा जितना आएगा फिर आपको पंद्रह लाख लिखना पड़ेगा नीचे, ठीक है ना, फिर आपको लिखना पड़ेगा पंद्रह लाख, उसके बाद आपको फिर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब आपका परसेंटेज निकलेगा। लेकिन इतना हमें ताम झाम नहीं करना है, ठीक है ना। पहले आप पंद्रह लाख का निकालेंगे, यहाँ पर इसको जोड़ेंगे तीनों का, है ना, तीनों जोड़े पे कितना आया था, चार चार आठ दो दस, पाँच पाँच दस और सत्रह अठारह, यानी एक सौ अस्सी डिग्री आया था। तो ये तो एक बार आप पंद्रह लाख का क्या करेंगे, पंद्रह लाख जो लिखा हुआ है इसका पहले आप एक सौ अस्सी और बटे तीन सौ साठ निकालेंगे, फिर जितना आएगा फिर पंद्रह लाख के बटे में, इतना आपको ताम झाम नहीं करना, सीधे हम आपको ट्रिक बता रहे हैं। देखो दोस्तों जब भी इस टाइप का सवाल होना तो पहले देखो आपको सबको तो जोड़ लेना ही है, ये जोड़ने पे तीनों कितना आया था, एक सौ अस्सी आया था। अब आपको टोटल लिख देना है, टोटल हमारा कितना होता है, तीन सौ साठ डिग्री होता है, इसको आपको बटे में लिख देना है और परसेंटेज निकाल लीजिएगा, सीधे आपका आंसर जो उससे आएगा वही आंसर यहाँ से भी आएगा। इस तरीके से आप जल्दी से कर सकते हैं। एक सौ अस्सी दूना होता है तीन सौ साठ और दो का मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा जो राइट आंसर होगा पचास परसेंट ऑप्शन नंबर ए जो है सही हो जाएगा। इस तरीके से आप कर लिया करिए, आपका गलत नहीं होगा। चलिए यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर देखिए पूछा गया है इमारती लकड़ी का व्यय सीमेंट के व्यय का कितना प्रतिशत है। अब देखो उस इसको भी वैसे ही लगाते हैं, इमारती लकड़ी वाला देखिए आपका छत्तीस डिग्री है, दिख रहा है आपको। सीमेंट के व्यय का, अब सीमेंट हमारा ये बहत्तर है, अब आपको परसेंटेज पूछा गया छत्तीस बटे बहत्तर लिख लीजिए इंटू हंड्रेड, बस हो गया। छत्तीस दूनी बहत्तर होता है और दो का भाग पचास में देंगे यानी आपका पचास परसेंट इसका भी राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप कर सकते थे, डिग्री वाले सवाल हैं और इसके सवाल आते भी हैं पेपर में, तो इस तरीके से आपको लगाना पड़ेगा। उम्मीद है बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अब हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर, ये हमारा है उनचास नंबर है। यहाँ पर थोड़ा सा ऑप्शन आपको दिखा देते हैं, यहाँ पर हल्का सा छोटा कर देते हैं, नहीं तो आपको ऑप्शन फिर नहीं देख पाएंगे, ठीक है ना। अब दिख रहा होगा। चलिए यहाँ पर देखिए भवन निर्माण पर आई कुल लागत यानी पंद्रह लाख तो दिया ही है, से मजदूरी व पर्यवेक्षण दोनों को मिलाकर कितनी धनराशि खर्च हुई। समझिएगा यहाँ पर देखो पंद्रह लाख तो दिया ही है, कितना दिया हुआ है पंद्रह लाख, ठीक है ना, ये पंद्रह लाख पाँच जीरो है, पंद्रह लाख तो दिया ही है। मजदूरी व पर्यवेक्षण पूछा है तो मजदूरी देखिए पर्यवेक्षण आपका चौवन है, मजदूरी आपका नब्बे है, इनको आपको जोड़ लीजिए तो आप जोड़ेंगे तो कितना आएगा चार और नौ पाँच चौदह, यानी ये आपका आ जाएगा, यहाँ पर आपका आ जाएगा एक सौ चवालीस आ जाएगा, ठीक है ना। नौ पाँच चौदह और चार एक सौ चवालीस, ठीक है, जोड़ लीजिएगा, एक सौ चवालीस ही आएगा, गलत नहीं है, चार और नौ पाँच चौदह, ठीक है। अब यहाँ पर देखो पूछा गया ना कितनी धनराशि खर्च हुई, तीन सौ साठ बटे में लिखेंगे। याद रखिएगा डिग्री वाले में तीन सौ साठ आपको बटे में लिखना पड़ता है, जितना डिग्री इनका आया है इसका जोड़ के ऊपर लिखना है और फिर टोटल आपको नीचे लिखना है। इतना आप कर लेंगे उम्मीद है। अब इसको आप देखिए जीरो से जीरो आप ऐसे काट सकते हैं और इसको काट लीजिए, ये कितने, ये चार छत्तीस चौको कितना होता है, एक चौवालीस होता है ना, तो ये चार बार कट जाएगा, यानी यहाँ पर आ जाएगा पंद्रह चौको साठ, साठ के लगभग। यहाँ पर देखो कौन सा आ रहा है, साठ और फोर जीरो, यानी ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा, ठीक है ना। पूरा मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, यहीं से आप पता कर लेंगे और आपका जो आंसर है मालूम हो जाएगा। चलिए आगे हम बढ़ते हैं और यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर पचास क्या पूछा गया है। क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, इस तरीके से पूरा लिखा हुआ है, ठीक है ना। चलो यहाँ पर थोड़ा छोटा कर देते हैं और यहाँ पर देखिए ऑप्शन आपके ये लिखे हुए हैं, ठीक है। <clears throat> चलो थोड़ा छोटा वो कर देते हैं। यहाँ पर देखो पूछा गया है यदि भवन निर्माण पर आई कुल लागत, यहाँ पर कुल लागत दे रखा है क्वेश्चन पे, कितना दिया हुआ है, तीन लाख साठ हजार है, हाँ तीन लाख साठ हजार है, ठीक है ना। तीन लाख साठ हजार दिया हुआ है भवन निर्माण पर आई कुल लागत। इसके बाद पूछा गया है सीमेंट तथा इमारती लकड़ी पर व्यय कितना था। अब देखो सीमेंट और इमारती लकड़ी पर पूछा गया है, इमारती लकड़ी पे तो आपका छत्तीस डिग्री है, अगर हम बात कर लेते हैं सीमेंट की तो बहत्तर डिग्री है। बस आपको क्या करना है, ये जो तीन लाख साठ हज़ार दिया हुआ है, तीन लाख साठ हज़ार दिया हुआ है, इसमें से आपको इन दोनों को पहले जोड़ लेना है। जोड़ेंगे तो छः दो आठ होता है, सात तीन दस, एक सौ आठ आएगा, बटे में आपको तीन सौ साठ लिख देना है, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पर इसको सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर देखो तीन सौ साठ से तीन सौ साठ तो कट गया और इसके बाद आएगा वन यानी ट्रिपल जीरो, यानी ये एक हज़ार आएगा। तो अब आपको क्या करना है, एक सौ आठ के आगे तीन जीरो और चिपका देना है, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। यही राइट आंसर कहाँ पे लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर ए जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों इस तरीके से आपका एक Pie chart कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पर हम दूसरे Pie chart की बात करने वाले हैं। यहाँ पर पहले आप क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लीजिए। छियासठ से सत्तर के बीच में हमारे दिए गए हैं और यहाँ पर बताया गया है किसी नगर की जनसंख्या जो है तीन लाख साठ हजार है, ठीक है। उसके विभिन्न व्यवसायी निम्नांकित वृत्त चित्र में प्रदर्शित किए गए हैं। <clears throat> अब देखिए यहाँ पर जनसंख्या आपको पहले याद कर लीजिए, डाटा याद कर लीजिए, तीन लाख साठ हजार है, ठीक है ना। चलिए ये आप समझ गए होंगे। <clears throat> अब हम आपको देखो ये आपको Pie chart दिखा रहे हैं, इतना थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं और इससे अब बड़ा आप उम्मीद भी मत रखिएगा कि हो जाएगा, ठीक है ना। हो जाएगा फिर आपको अच्छे से दिखेगा नहीं। चलो वहाँ पर कितना था याद रखिएगा, टोटल हमारा तीन लाख साठ हज़ार था, ठीक है ना, ये याद रखिएगा।
वो क्वेश्चन हमने हाइड कर दिया है, ये आपका तीन लाख साठ हज़ार था। अब यहाँ पर पढ़िए, कृषि की अपेक्षा नौकरी में कितने कितने अधिक व्यक्ति लगे हैं। अब कृषि की ये है आपका, नौकरी आपका ये है, अब कितने अधिक लगे हैं तो आप बताइए, यहाँ पर 108 से 120 हो गया है तो कितना अधिक है, तो आप कहेंगे 12 डिग्री अधिक है। तो अब आपको क्या करना है, ये जो तीन लाख साठ हज़ार क्वेश्चन में दिया था, तीन लाख साठ हज़ार जो क्वेश्चन में आपका दिया था, ठीक है, एक सेकेंड, ये आपका दिया था, यहाँ पर आपको यहाँ पर डिफरेंस 12 डिग्री आया है। अब बट्टे में हमने बताया 360 आपको लिखना ही है, 360 आपको क्या करना है, लिखना ही है। अब आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, 360 से 360 पूरा पूरा काट लीजिए, 12 के बाद तीन जीरो चिपका दीजिए। आप बोलेंगे इसका जो राइट आंसर होगा 12,000 होगा, जो कि option number A right answer हो जाएगा। देख रहे हैं ना कितने सिंपल सवाल हैं, बट आपको धैर्य रखना है, कंसंट्रेट रखना है। फिर से आप जनसंख्या पढ़ लीजिए, तीन लाख साठ हज़ार है, तीन लाख साठ हज़ार है जनसंख्या टोटल, ठीक है ना। जनसंख्या कितनी है, तीन लाख साठ हज़ार। अब यहाँ पर पूछा गया है कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत परिवहन व्यवसाय में। अब देखो कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत परिवहन में आपको दिख रहा होगा चौबीस डिग्री है, ठीक है ना। तो चौबीस डिग्री है ना, तो अब आप, आप क्या करें, चौबीस डिग्री कर लीजिए और परसेंटेज पूछा गया है तो आप उसका मत निकालिए, टोटल का जो तीन लाख साठ हज़ार दिया था उसको आप मत निकालिए, ठीक है ना। इसको डायरेक्ट आप तीन सौ साठ लिख लीजिए बटे में इंटू हंड्रेड कर लीजिए, बस आपका इससे आंसर निकल आएगा। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, जीरो जीरो आएगा और इसको काट लीजिए, छः चौको चौबीस होता है, छः छः छत्तीस होता है, दो दूनी चार होता है, दो तिरिका छः होता है। अब आपका ये आ जाएगा दस दूनी बीस, बीस बटा तीन, बीस बटा तीन को सॉल्व कर लीजिए, सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट आ गया। तो देखिए आपको बहुत सारे सवाल ऐसे भी हैं, जब भी कुल जनसंख्या का इतना पूछे तो परिवहन लिखिए और टोटल आपको तीन सौ साठ लिखना है, परसेंटेज में पूछेगा तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब आगे हम बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए तीन लाख साठ हज़ार है, याद रखिएगा तीन लाख कितना है, साठ हज़ार है। चलो ये सवाल को थोड़ा सा छोटा कर देते हैं और तीन लाख साठ हज़ार से कोई मतलब ही नहीं है। यहाँ पर पूछा गया नौकरी तथा परिवहन में लगे व्यक्तियों की संख्या का योग निम्न व्यवसायों में से किसके योग के बराबर है। आप कहेंगे नौकरी वाला तो आपका 120 है, परिवहन का आपका इतना है, दोनों को जोड़ लीजिएगा तो आपका आएगा 144 डिग्री। 144 डिग्री आया है तो इसका मतलब ऑप्शन से चेक करना पड़ेगा कहाँ पे 144 आ रहा है। कृषि परिवहन को जोड़ेंगे, कृषि परिवहन जोड़ेंगे आठ चार बारह, जिंदगी में एक सौ चवालीस नहीं आएगा। व्यापार तथा उद्योग की बात कर लेते हैं, व्यापार उद्योग की बात करोगे तो ये भी जीवन में कभी आएगा नहीं एक सौ चवालीस जोड़ने पे, चाहे तो आप घर पे करके चेक कर लीजिएगा।
कृषि तथा व्यापार की हम बात करते हैं। कृषि व्यापार, ये कुछ लग रहा है, कुछ फीलिंग आ रही है कि हो सकता है, जोड़ के देखो आठ छः चौदह, बिल्कुल सही है, एक सौ चवालीस डिग्री आ गया। तो हम सीधे बोल देंगे इसका जो आंसर होगा कृषि तथा व्यापार के साथ जाएगा। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 69 यानी उनहत्तर नंबर। यहाँ पर बहुत ही सिंपल प्रश्न पूछ लिया गया है, नौकरी तथा उद्योग में लगे व्यक्तियों का अनुपात क्या होगा? तो आप कहेंगे नौकरी में 120 डिग्री है, ये आपका है बहत्तर डिग्री। सभी लोग जानते हैं, दिख भी रहा है, है ना। इसको आपको रेशियो बना लेना है, सिंप्लीफाई कर लेना है, आपका आंसर दौड़ता हुआ चला आएगा, ठीक है ना। चौबीस पंचे एक सौ बीस होता है और चौबीस तिरका बहत्तर होता है। चौबीस की टेबल सभी को याद होनी चाहिए, तभी आप जल्दी से कर लेंगे, बाकी काट लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका जो आंसर होगा पाँच अनुपात तीन, ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तर। सत्तर नंबर देखिए, ये भी रेशियो का सवाल आ गया है, बहुत ही सिंपल प्रश्न है। कृषि तथा व्यापार में लगे व्यक्तियों का उद्योग में लगे व्यक्तियों से अनुपात कितना होगा? इससे आसान कोई सवाल हो ही नहीं सकता है। कृषि व्यापार बोला है, दोनों को जोड़ देंगे, आप बोलेंगे 144 डिग्री आएगा। 144 डिग्री तो आ गया। उद्योग में लगे व्यक्ति हैं, उद्योग में बहत्तर है, बहत्तर दूनी एक सौ चवालीस होता है तो होता है। तो इसका राइट आंसर दो अनुपात एक होगा, दो अनुपात एक ऑप्शन नंबर डी के साथ। दोस्तों स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 32 से लेकर 35 के बीच में। आपकी स्क्रीन पर एक चार्ट दिख रहा होगा, Pie chart, और यहाँ पर लिखा गया है नीचे दिए गए वृत्त चित्र में पुजारा के द्वारा विभिन्न देशों की क्रिकेट टीमों के विरुद्ध बनाए गए रनों को दर्शाया गया है। अब देख लीजिए पुजारा है, इनके द्वारा दर्शाया गया है। आपको सबसे पहले इस चार्ट को ध्यान से देखना है और इसके बाद इस प्रश्न को पढ़ना है, इसी के अनुसार, इसी चार्ट के अनुसार इसका आंसर देना है। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है पुजारा द्वारा दक्षिण अफ्रीका के विरुद्ध बनाए गए रन बांग्लादेश के विरुद्ध बनाए गए रनों से कितने प्रतिशत अधिक है। तो सबसे पहले हम पहुंचेंगे दक्षिण अफ्रीका, तो आप कहेंगे दक्षिण अफ्रीका में पुजारा ने बनाया है 24%, सीधी सी बात है। अब आप कहेंगे बांग्लादेश, तो बांग्लादेश में बनाया गया है 8%। अब हम कहेंगे कि 24 है, इसके पास 8 रुपए है, मान लो इसके पास 24 रुपया है, इसके पास 8 रुपया, कितना अधिक है? तो कहेंगे 24 में से 8 घटा दीजिए तो आपका 16 आएगा। अधिक यानी कम से अधिक, ऐसे हुआ है ना, तो जो बेस में आएगा वो 8 लिखेंगे, इस चीज को विशेष ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। अधिक पूछा गया है तो पहले कम होगा तभी तो अधिक आएगा, अधिक ऐसे थोड़ा आ जाएगा, कम होगा तभी तो अधिक होगा। तो बेस में हमेशा कम वाली वैल्यू रखेंगे, जो कि हमने 8 रख दिया है। परसेंटेज में पूछा गया, आप सॉल्व कर लीजिए, आठ दूनी सोलह, और इसका जो राइट आंसर आएगा 200%, जो कि बिल्कुल सही जवाब आ रहा है। चलिए उम्मीद है दोस्तों ये आपको प्रश्न बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 33। दोस्तों आज थोड़ा सा जुकाम है, इसी वजह से थोड़ा आवाज़ चेंज लग रही होगी, बट आपको घबराना नहीं है, आपको सवाल वैसे ही लगाना है जैसे आप डेली के तरीके लगाते हैं।
चलिए दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 33 देखते हैं। लिखा हुआ है यदि पुजारा के सभी मैचों में रनों की कुल संख्या 1875 है तो दक्षिण अफ्रीका तथा न्यूजीलैंड, अब ध्यान से देखिएगा यहाँ पर लिखा हुआ है दक्षिण अफ्रीका तथा न्यूजीलैंड के विरुद्ध पुजारा द्वारा बनाए गए रनों के बीच अंतर कितना है। अब देखो टोटल यहाँ पर लिखा हुआ यदि पुजारा के सभी मैचों में रनों की कुल संख्या 1875 है, यानी टोटल रनों की संख्या दे दिया है 1875। अब पूछा गया है दक्षिण अफ्रीका तथा न्यूजीलैंड के विरुद्ध पुजारा द्वारा बनाए गए रनों के बीच अंतर। तो अब आप कहेंगे दक्षिण अफ्रीका और न्यूजीलैंड में जो रन बनाए गए हैं उनके बीच में डिफरेंस पहले पता कर लेते हैं कितना है। तो आप कहेंगे दक्षिण अफ्रीका में तो 24% है, न्यूजीलैंड की बात करेंगे तो 16% है, इन्हीं का अंतर ले लेंगे तो कितना आएगा, 24 में 16 घटाएंगे तो 8 आएगा, ये तो आपको पता है। इसी का 8% निकाल लीजिए, आपका आंसर निकल आएगा। अब आप कहेंगे इसको 5 से काट लीजिए, पाँच दूनी दस, पाँच जीरो, और इसे काटेंगे पाँच त्रिका पंद्रह, तीन आएगा सैंतीस होगा, पाँच सत्ते पैंतीस, और फिर से आएगा पचम पच्चीस। अब आप कहेंगे पाँच से फिर काट दीजिए, फिर काट देते हैं, पाँच सत्ते पैंतीस, पचम पच्चीस। अब आप कहेंगे चार एकम चार, चार दूनी आठ होता है, यानी पचहत्तर गुणे दो करेंगे तो सभी को पता है डेढ़ सौ होता है, पचहत्तर का डबल डेढ़ सौ होता है, तो जो कि इसका right answer option number A के साथ जाएगा 150। उम्मीद है समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 34 की तरफ। यहां पर देखिए पूछा गया दिए गए वृत्त चित्र में ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध बनाए गए रनों से वृत्तखंड कोण कितना होगा। अब ऐसे सवालों को बहुत सारे स्टूडेंट गलत कर देते हैं, बट आपको गलत नहीं करना है। सबसे पहले देखो सवाल को समझना है। पूछा क्या गया, दिए गए वृत्त चित्र में ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध बनाए गए रनों से वृत्तखंड कोण कितने डिग्री, यानी वृत्तखंड कोण पूछा गया है डिग्री में। तो सबसे पहले हम पहुंचेंगे ऑस्ट्रेलिया, तो आप कहेंगे ऑस्ट्रेलिया में तो 32% बनाया गया है, यानी 32 लिख लेंगे। अब यहाँ पर देखो डिग्री में पूछा गया है, यानी टोटल 360 में पूछा गया है, परसेंटेज टोटल तो 100% अपने आप में कंप्लीट होता है, यानी 32 बटे नीचे कितना लिखेंगे 100, ठीक है ना, इंटू आपको करना पड़ेगा 360 डिग्री। ये चीज आपको याद रखना है। जब भी वृत्तखंड कोण पूछेगा डिग्री में तो सबसे पहले परसेंटेज जितना दिया है ऑस्ट्रेलिया का वो लिखेंगे, टोटल परसेंटेज 100 होता है, और डिग्री में पूछा गया 360 डिग्री पूरा कंप्लीट एंगल होता है। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, जीरो जीरो कट गया और यहाँ पे और कटेगा क्या, देख लेते हैं, पाँच दूनी दस और पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच दूनी दस, इसको फिर से काट लीजिए, दो एक कम दो, दो छक्का बारह। अब आप कहेंगे 7.2 में से 16 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो 16 टू जा होता है 32, ठीक है ना, 16 दूनी क्या होता है 32 होता है, और 16 सत्ते कितना होता है, 16 सत्ते यानी सात छंग बयालीस, एक सौ बारह होता है, ठीक है ना, 16 सत्ते कितना होता है 112 होता है।
सही है। 112 में से 3 जोड़ेंगे तो 115 आएगा, यानी आप कहेंगे 115.2, यानी राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका डी के साथ जाएगा। उम्मीद है दोस्तों ये भी आपको समझ में आ गया। देखते हैं यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है पुजारा द्वारा बनाए गए कुल रनों का मान कम से कम कितना होना चाहिए। अब देखो रन यहाँ पर लिखा हुआ है पूर्णांक में भी हो सकते हैं, केवल क्या पूर्णांक में होंगे। तो देखिए कम से कम पूछा गया है तो सबसे पहले देखो ये सब परसेंटेज में दिया गया है, ठीक है ना, परसेंटेज में दिया गया है। वैसे परसेंटेज में तो दिख रहा है ना ये वाला कम है, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है पुजारा द्वारा बनाए गए कुल रनों का मान, कुल यानी इनको ऐसा करते हैं सभी परसेंटेज में दिए हैं ना, इनको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं कम से कम, तो सब में परसेंटेज हटा देंगे और इसको सिंप्लीफाई अगर हम कर लेते हैं, ऐसे लिख लेते हैं आठ परसेंट था, ठीक है ना, परसेंटेज हटा देते हैं, आठ था, सोलह है मान लो, बत्तीस है, चौबीस है और बीस है, ठीक है ना। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, चार से काट लो, चार दूनी आठ, चार चौको सोलह, चार अट्ठे बत्तीस, चार छंग चौबीस, चार पंचे बीस। अब तो सिंप्लीफाई इससे कम होगा नहीं, कम से कम पूछा गया सबको जोड़ लो, कितना आ रहा है, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, दो सत्रह, सत्रह आठ पच्चीस, यानी कम से कम कितना होगा, पच्चीस हो जाएगा, ठीक है ना। अगर अधिक से अधिक पूछता तो छः सौ पच्चीस हो जाता। बस इस तरीके से आपको जवाब देना है। उम्मीद है दोस्तों समझ गए होंगे। जब भी कभी टोटल रनों का कम से कम पूछे तो आप उनको पहले रेशियो बना लीजिएगा और जोड़ने पे जितना मिनिमम से मिनिमम उसे रेशियो बना लेंगे वही कम से कम बताएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अधिक से अधिक पच्चीस के मल्टीपल पे बहुत सारे नंबर हो सकते हैं, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग तो यही वाला देंगे, बट यहाँ पर पच्चीस के मल्टीपल बहुत नंबर अनंत तक होता है, उसको हम फाइंड नहीं कर सकते, बट ऑप्शन के अकॉर्डिंग 625 देते हैं, ठीक है ना। चलो गया, दिए गए pie chart का अध्ययन कीजिए और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है किसी देश में विभिन्न खेलों पर एक वर्ष का खर्चा। अब देखो यहाँ पर खर्चा दिया हुआ है, इस तरीके से चार्ट आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। हॉकी का दिया हुआ है पंद्रह परसेंट, फुटबॉल का दिया हुआ है पंद्रह परसेंट, अन्य का दस परसेंट, टेनिस का दस परसेंट, गोल्फ का साढ़े बारह परसेंट, बास्केटबॉल का साढ़े बारह परसेंट और क्रिकेट का हमारा दिया हुआ है पच्चीस परसेंट। अब देखो यहाँ पर इसी चार्ट को देखकर आपको प्रश्नों के आंसर देना है। चलिए ऑप्शन यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, यदि वर्ष में खेलों पर एक करोड़ पचास लाख की राशि खर्च की गई तो क्रिकेट और हॉकी को मिलाकर कितनी राशि खर्च की गई। अब देखो यहाँ पर टोटल खर्च दिया हुआ है एक करोड़ पचास लाख, ठीक है ना, और यहाँ पर क्रिकेट और हॉकी को मिलाकर कितनी राशि खर्च की गई, आप ऑप्शन और देख लीजिए। आपके ऑप्शन दिए गए हैं साठ लाख, पचास लाख, सैंतीस लाख पचास हज़ार और पचहत्तर लाख, ये आपके ऑप्शन दिए गए हैं। तो सबसे पहले देखो कैसे आपको लगाना है। देखो टोटल हमारा दिया हुआ है ना एक करोड़ पचास लाख, ठीक है ना, पचास और कितने जीरो हैं, जीरो गिन लेते हैं, यहाँ पर आपके कितने जीरो हैं, आगे पाँच जीरो है ना, तो एक दो तीन चार पाँच, इस तरीके से बना लिया। एक करोड़ पचासी लाख है, देख लो, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, बिल्कुल सही है। एक करोड़ पचास लाख हमने लिख लिया। अब पूछा गया क्रिकेट और हॉकी को मिलाकर कितनी राशि खर्च की गई, तो आप कहेंगे क्रिकेट में तो पच्चीस परसेंट खर्च किया गया है, हॉकी में किया गया है पंद्रह परसेंट, तो कहेंगे दोनों को जोड़ लीजिए तो पच्चीस पंद्रह कितना होता है, चालीस परसेंट होता है। इसी का चालीस परसेंट निकाल लेंगे, आपका आंसर निकल आएगा। जीरो से जीरो हमने ऐसे काट दिया। अब देखो पंद्रह चौको साठ होता है, तो ऑप्शन में देख लो साठ ए वाले में ही लिखा था और किसी ऑप्शन में दिया ही नहीं था, तो बस आपका ऑप्शन नंबर ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सही जवाब है, इस तरीके से आपका आंसर देना था। उम्मीद है समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर बाईस, ये भी, ये भी उसी तरह का खेल खर्चा दिया हुआ है। अब यहाँ पर देखो पूछा गया है यदि वर्ष में खेलों पर कुल एक लाख बीस हजार की राशि खर्च की गई, ठीक है ना, करोड़ में देख लेते हैं एक बार, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, एक करोड़ बीस लाख रुपए की राशि खर्च की गई, तो बास्केटबॉल पर कितनी राशि खर्च की गई। अब देखो यहाँ पर बास्केटबॉल पूछा गया है, ऑप्शन आपको दिख ही रहे होंगे, ठीक है ना। तो देखिए आपको पहले बास्केटबॉल में निकालना है तो हम निकाल लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो बास्केटबॉल का परसेंटेज कहाँ है, साढ़े बारह परसेंट है। अब देखो साढ़े बारह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू पता होना चाहिए सभी को, एक बटा आठ होती है, ठीक है ना। आप अगर परसेंटेज अच्छे से पढ़े होंगे तो आपको ये चीज़ डायरेक्ट याद होना चाहिए, इसकी वैल्यू एक बटे आठ होती है। अब देखो इसमें अगर आठ से भाग देंगे, ठीक है ना, इससे अगर आठ से भाग देंगे तो आठ से भाग देंगे, आठ एक कम आठ और चार आएगा ना, बारह में से आठ घटाएंगे चार आएगा, आठ पंचे चालीस, यानी पंद्रह आना चाहिए। तो देखो आपने देखा ऑप्शन नंबर डी। देखो पूरा आपको सॉल्व भी नहीं करना है, बस आप यहीं से आंसर पता कर लेंगे और आपका सवाल लग जाएगा। उम्मीद है ये भी आपको समझ में आ गया होगा, है ना। चलो अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखते हैं कौन सा क्वेश्चन नंबर है, तेईस नंबर है। चलो यहाँ पर देखो क्या पूछा गया है, चार्ट आपको दिख ही रहा है। पूछा गया फुटबॉल के लिए खर्च की गई कुल राशि एवं हॉकी पर खर्च की गई कुल राशि का अनुपात पूछा गया है। अब देखो यहाँ पर पूछा क्या गया, फुटबॉल और हॉकी, तो आप कहेंगे फुटबॉल हॉकी तो दिख रहा होगा आपको, फुटबॉल का आपको पंद्रह परसेंट दिख रहा है, हॉकी का पंद्रह, दोनों सेम है तो रेशियो भी हमारा सेम ही आएगा, यानी एक अनुपात एक हो गया। अब देखिए कितना सिंपल सवाल है, ऐसे सवालों को आप ग्राफ देख के मत घबराइए, आप समझ गए, आप तुरंत सीधे आंसर आपका आ जाएगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, उम्मीद है समझ में सभी को आ भी रहा होगा, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखते हैं, देखो यहाँ पर बढ़िया सवाल है, पूछा गया टेनिस के लिए मध्य कोण कितने अंश का है। अब देखो यहाँ पर टेनिस के लिए पूछा गया है। अच्छा ये बताओ, जैसे हमने कहा ये टोटल एंगल कितना होता है, तो आप कहेंगे तीन सौ साठ डिग्री होता है। इसी को अगर परसेंटेज में कहें तो कहेंगे हंड्रेड परसेंट होता है कंप्लीट एंगल, यानी देखो टोटल यानी कंप्लीट एंगल तीन सौ साठ डिग्री तो होता ही है। परसेंटेज में अपने आप में कंप्लीट वैल्यू कितने को बोलते हैं, सौ परसेंट बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं? जब सौ परसेंट होता है तो हम कहते हैं पूरा कंप्लीट हो गया। तो इसको हम रिलेट कर लेते हैं, यानी कह सकते हैं सौ परसेंट को हम डिग्री में लिखेंगे तो 360 डिग्री के बराबर लिखेंगे, सीधी सी बात है। अब पूछा क्या गया है टेनिस के लिए, तो आप कहेंगे टेनिस में तो 10% है, तो 10% की वैल्यू निकालना है। आप कहेंगे जीरो जीरो काट लो, यानी 10% की सीधे वैल्यू 36 डिग्री आ रही है, तो इसका भी आंसर 36 डिग्री आ ही जाएगा, ठीक है ना। उम्मीद है समझ गए होंगे। इस तरीके से इसी को सिंपलीफाई किया तो 10 की वैल्यू आ गई, और यही निकालना था, 10% की वैल्यू कितनी आ गई, 36 डिग्री। ऑप्शन देखिए कहाँ लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आपको लगाना था, समझ गए। सवाल नंबर देखते हैं छत्तीस, छत्तीस चालीस है ना, तो यहाँ पर लिखा हुआ है खेल कूद एवं कला और शिल्प के खर्च का अनुपात कितना होगा, ये पूछा गया है। अब देखो यहाँ पर खेल कूद का बना हुआ है, एक इस तरीके से बना देगा सर्कल टाइप का, और इसमें से हर अलग अलग सेक्शन में बांट देगा, यानी खेल कूद का हमारा इतना है, पुस्तकालय कितना है, विविध विज्ञान कला। तो यहाँ पर लिखा हुआ है ना खेल कूद एवं कला और शिल्प। तो सबसे पहले हम खेल कूद का देख लेते हैं, 120 डिग्री लिखा हुआ है ना, खेल कूद का 120 डिग्री है, ऐसे लिख लेंगे, अनुपात पूछा गया है ना। और कला और शिल्प का लिखा हुआ है 90 डिग्री। अब देखो इसी का अनुपात निकाल लेना, जीरो से जीरो कट गया, तीन चौको बारह और काटेंगे तीन त्रिकोण नौ, यानी ये हमारा आ गया चार अनुपात तीन। देख रहे हैं ना कितने सिंपल है, आपको देखने में लगेगा कि ग्राफ बना हुआ है और बहुत सारे स्टूडेंट तो ग्राफ देख के घबरा जाते हैं, बट ये सवाल बहुत आसान होते हैं, बस आप समझ लीजिए अच्छे से, तो फिर आपका मैथ में सवाल लग जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आ गया, सिंपल है, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। देख रहे हैं ना कितना आसान है। चलो आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस। देखो वही चार्ट, एक ही चार्ट बना होगा, उसी से पांच सवाल हमारे बनते हैं। यहाँ पर देखो लिखा हुआ है इस तरीके से, और यहाँ पर हम क्वेश्चन की बात करते हैं तो लिखा हुआ है किन शीर्षों के खर्च की राशि समान है, यानी पूछा गया है। अब देखो ऑप्शन में देखिए पुस्तकालय और विज्ञान, पुस्तकालय साठ परसेंट है, साठ डिग्री, सॉरी साठ डिग्री है, और विज्ञान कितना है, विज्ञान साठ डिग्री। देखो दोनों सेम है, देख सेम है ना। तो प्रश्न में पूछा था कि किसकी खर्च की राशि समान होगी, तो इसी के समान है, सात साठ डिग्री है, यानी ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट हो गया। बाकी और चेक करने की जरूरत ही नहीं है। खेल कूद और विज्ञान का चेक करोगे तो खेल कूद 120 है और विज्ञान हमारा कितना है साठ, ये देखो सेम है नहीं, ये भी सेम नहीं है, ये भी नहीं है। ऑप्शन नंबर इसका भी राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस। यहाँ पर देखिए पूछा गया है किस शीर्ष पर 25% निधियों का खर्च किया गया है। अब देखो 25% पूछा गया है ना, तो देखो सबसे पहले निकाल लेते हैं। देखो यहाँ पर जो टोटल हमारा होता है ना, टोटल ये जो मान लेते हैं जो एंगल इस तरीके बनाया जाता है टोटल, वो कितना होता है 360 होता है, सभी को पता है, ठीक है ना, 360 होता है। इस तरीके से आप समझ लो, ये टोटल कितना होता है 360, यानी ये होता है 90, ये होता है 90, ये होता है 90, ये होता है 90, ठीक है ना। तो 90 90 के चार सेक्शन में बांट दो तो आपका 360 होगा ना। इसका मतलब ये भी 25 रहेगा, ये भी 25% रहेगा, ये भी 25%, ये भी 25%, तभी तो टोटल आपका 100% होगा। यानी ये कंप्लीट परसेंटेज में बोलेंगे तो 100%, एंगल में बोलेंगे तो 360 डिग्री। तो सीधी सी बात है, 25% का मतलब 90 डिग्री, और 90 डिग्री कहाँ पे बन रहा है, कला और शिल्प, यानी यही हमारा 25% हो जाएगा। सीधी सी बात है। तो इसमें पूछा गया है 25% उद्योग खर्च किसमें किया गया है, तो कला और शिल्प, यानी ऑप्शन नंबर इसका बी नंबर जो होगा राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उनतालीस। यहाँ पर देखिए पूछा गया है किस शीर्ष का खर्च अधिकतम है। अब देखो किसका अधिकतम है खर्च हमें बताना है। तो देखो साफ साफ यहाँ पर दिख रहा है ना कि 120 डिग्री है ना, सबसे ज़्यादा इसी पे दिखाया जा रहा है। तो 120 डिग्री कहाँ पे, खेल कूद पे, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। देख रहे हैं ना, मतलब कह नहीं रहा कि बहुत आसान होते हैं। इसके बाद और जो लेवल के बनेंगे ना उनको भी कराएंगे। आज पहला दिन है ना, तो इसलिए शुरुआत कर रहे हैं आपकी धीरे धीरे सिंपल प्रश्नों से। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है निम्न Pie chart का प्रयोग करते हुए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पूछा गया है कुल खर्च का कितना प्रतिशत पुस्तकालय पर खर्च किया गया है। अब देखो पुस्तकालय पर पूछा गया है कितना प्रतिशत खर्च किया गया है, तो देखो पुस्तकालय में कितना है। अब देखो साफ साफ लिखा हुआ है पुस्तकालय कुल खर्च का। अब देखो कुल खर्च तो हमारा 360 डिग्री है, टोटल हमारा कितना है 360 डिग्री है। अब पूछा गया है ना कुल खर्च का कितना प्रतिशत पुस्तकालय पर, तो पुस्तकालय पर जब निकाला जाएगा तो पहले पुस्तकालय का परसेंटेज लिखते हैं, परसेंटेज कह रहे हैं सॉरी एंगल है वो समझ लीजिए 60 डिग्री, ठीक है ना, परसेंटेज तो पूछा गया है। तो पहले पुस्तकालय के लिख देंगे कितना भाग है, यानी 60 डिग्री था। टोटल हमेशा नीचे लिखा जाता है, परसेंटेज में निकालना है 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, जीरो जीरो काटेंगे, छः से छः, छः छः छत्तीस होता है। अब इसका इसमें भाग कर लेंगे तो आपका निकल आएगा। तो इसको और सॉल्व कर लीजिए तो ये कितना आ जाएगा, ये तो सोलह सोलह सौ छियानवे, यानी ये वाला आंसर आ जाएगा। इसको सॉल्व कर लेंगे ना, छः का भाग सौ में देंगे, छः कम छः, फिर छः छत्तीस, यानी इसका जो राइट आंसर होगा सोलह दशमलव छः, यानी सौ बटा छः को सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा सोलह दशमलव छः परसेंट हो गया राइट आंसर। उम्मीद है समझ गए होंगे। इस तरीके से आपका एक Pie chart कंप्लीट हो गया। अब हम दूसरा Pie chart लेते हैं अगला, चलो यहाँ पर लेते हैं। देखिए सबसे पहले सवाल को अच्छे समझ लेते हैं, दिख रहा होगा अच्छे से। तो वो यहाँ पर लिखा हुआ है प्रश्न संख्या 16 से लेकर 20 तक निम्नलिखित Pie chart का ध्यानपूर्वक अध्ययन करके दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। विभिन्न प्रयोजनों में उत्पादन लागत की प्रतिशतता एक फर्म के उत्पादन की कुल लागत, कुल लागत दिया हुआ है इसमें ढाई लाख रुपए, ठीक है ना। और इस तरीके से ए यहाँ बी और सी और डी बना हुआ है, तो ये तो अभी हम समझ लेंगे ए बी सी डी क्या है। ए लिखा हुआ है कच्चे माल की लागत है, बी हमारा पैकिंग सामग्री की लागत है, और सी हमारा श्रम की लागत है, डी हमारा अनुरक्षण लागत है। चलो इन्होंने बता रखा है कौन किसके बारे में लिखा गया है। अब यहाँ पर क्वेश्चन को पहले पढ़ते हैं। लिखा हुआ है पैकिंग सामग्री और कच्चे माल की कुल लागत कितनी है। तो देखो पहले पैकिंग सामग्री की हम बात कर लेते हैं। तो पैकिंग सामग्री आपका कौन सा बी नंबर है, यानी ये वाला लेना है, पैकिंग सामग्री हो गया, और कच्चे माल यानी ए नंबर, ठीक है ना। इन दोनों 40 और पच्चीस जोड़ेंगे तो टोटल कितना हो जाएगा, पैंसठ परसेंट। कितना हो गया, पैंसठ परसेंट कुल लागत हो गया ना। अब यहाँ पर पूछा है ना कि कुल ए, कुल मिलाकर लागत कितनी, देखिए टोटल तो हमारा ढाई लाख है, ढाई लाख में इसका निकाल लें इन दोनों का, पैकिंग सामग्री और कच्चे माल का, कच्चे माल दोनों को पूछा गया है ना, तो टोटल हमारे पास कितना था, ढाई लाख था, ढाई लाख का हम निकाल लेते हैं पैंसठ परसेंट, पैंसठ परसेंट इसको आप सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। जीरो जीरो कट गया, पाँच दूनी दस और पचम पच्चीस, ठीक है ना। अब इसको और सॉल्व कर लीजिए तो ये आएगा पचम पच्चीस और अब पाँच छः का तीस और दो बत्तीस और दो से भाग कर लेंगे तो आपका आंसर निकाल आएगा। दो से भाग कर लीजिए कितना आएगा, दो एक कम दो और एक आएगा, दो दो छः का बारह और फिर दो दूनी चार, दो पंचे दस, एक सौ बासठ दशमलव पाँच कहाँ पे लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर डी इसका हो जाएगा। तो देख रहे हैं ना, इस तरीके से आप सॉल्व कर लेंगे, आपका आंसर निकल आएगा। तो पहले इनका परसेंटेज निकाल लेंगे, पैकिंग सामग्री और कच्चे माल कितना है। अब पूछा है ना पैकिंग सामग्री और कच्चे माल की कुल मिलाकर लागत कितनी, तो टोटल हमारे पास तो ढाई लाख है ना, सब मिला के था ये, ये क्या सबका मिला के था ढाई लाख, और जितने का पूछा है उतना परसेंटेज निकाल लेंगे तो आपका आंसर निकल आएगा। उम्मीद है समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं, चलो यहाँ पर देखते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है यदि कुल अनुरक्षण लागत साढ़े बारह लाख से बढ़कर पचास लाख हो जाती है तो अनुरक्षण लागत में वृद्धि की प्रतिशतता कितनी होगी। अब देखो यहाँ पर इस चार्ट से कोई लेना देना ही नहीं, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है अनुरक्षण लागत जो है साढ़े बारह बारह लाख से पचास लाख हो गई। अच्छा ये बताइए साढ़े बारह लाख रुपए पहले थे मान लो, अब ये कितना हो गया, पचास लाख हो गया। साढ़े बारह से पचास हो गया, कितना बढ़ा, तो आप कहेंगे कितना बढ़ गया, पचास में से साढ़े बारह घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, तो घटा लीजिए तो कितना आएगा, साढ़े बारह है ना, तो ये आ जाएगा साढ़े सैंतीस, कितना आ जाएगा साढ़े सैंतीस। देख लो इतना ही तो बढ़ा है ना, तभी तो हमारा आ रहा है। तो चलो ये साढ़े सैंतीस हो गया, ठीक है। तो साढ़े सैंतीस जो बढ़ा है उसको ऊपर लिखेंगे, ठीक है ना, और कितने से बढ़ा है वो हमेशा बेस में यानी टोटल में रखा जाता है नीचे, ये भी याद रखिएगा। जब भी इस टाइप के सवाल हो ना कि इतने से इतना बढ़ गया, साफ साफ बोला है ना साढ़े बारह लाख से पचास लाख हो गया, तो साढ़े बारह से पचास लाख हुआ, कितना बढ़ाया, साढ़े सैंतीस लाख बढ़ा। तो जितना बढ़ा उसको ऊपर लिखेंगे और जहाँ से बढ़ता है जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है ना उसको बेस में रखेंगे और परसेंटेज निकालना सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, दशमलव दशमलव काट देंगे, पाँच दूनी दस, पचपन पच्चीस, या ऐसे काट लो पच्चीस पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस होता है, पच्चीस चौको सौ होता है, और काट लो पाँच सत्ते पैंतीस और दो आएगा पचपन पच्चीस, चार गुणे पचहत्तर यानी चार पंचे बीस, चार सत्ते अट्ठाईस, दो तीस, तीन सौ परसेंट, तीन सौ परसेंट देखो कहीं पे आ रहा है, ऑप्शन नंबर इसका ए नंबर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको लगा सकते हैं। उम्मीद है समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं, अठारह देखते हैं, लिखा हुआ है यदि तीन वर्षों में उत्पादन लागत दुगनी हो जाती है तो तदनुरूपी अनुरक्षण लागत कितने रुपए होगी। देखो जब उत्पादन लागत अगर दुगनी हो रही है तो ये भी लागत होगी, अनुरक्षण लागत भी दुगनी हो जाएगी। तो पहले ये तो निकाल लो कि अनुरक्षण लागत है कितनी, टोटल लागत तो हमें पता है ढाई लाख है, टोटल हमें पता है ना ढाई लाख है, टोटल हमें पता है ढाई लाख है। अनुरक्षण लागत यानी डी वाला है पाँच परसेंट है, तो पहले इसका निकालो ढाई सौ का ये पाँच परसेंट यानी ढाई ढाई सौ लाख में से
अनुरक्षण लागत कितने लाख रुपया है, पाँच ही परसेंट है ना इसका, इसमें तो पाँच परसेंट निकाल लो, तो जीरो से जीरो कट गया और पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, ठीक है ना। चलो ये हमारा आ गया पच्चीस बटे दो लाख, यानी ये हमको पता चल गया कि पच्चीस बटे दो लाख इसका क्या है, इसका अनुरक्षण लागत है टोटल में से। अब पूछा गया इसका भी दुगना कर देंगे, तो इसका दुगना कर दीजिए, तो दुगना का मतलब क्या, पच्चीस बटे दो है ना, इसका दुगना करेंगे तो दो को मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी पच्चीस लाख हो गया। कितना हो गया, पच्चीस लाख। देखो सिंपल सवाल था, तो इस तरीके से इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बस ऐसे आपको लगा देना है, सिंपल सवाल होते हैं, बस आप समझ लेंगे तो फिर आपको अच्छे से लग जाएगा। हालांकि कोई दिक्कत वगैरह हो तो कमेंट करके बता भी सकते हैं। यदि उत्पादन वर्तमान लागत का पाँच गुना बढ़ जाता है तो लागत वृद्धि की प्रतिशतता बताइए। अब देखो यहाँ पर सीधे सीधे बोल दिया ना, वर्तमान उत्पादन जो है वर्तमान लागत का पाँच गुना बढ़ जाता है। वर्तमान लागत तो इस समय ढाई लाख है, इसका पाँच गुना बढ़ जाता है। अच्छा बताओ ढाई सौ लाख है, अब इसका पाँच गुना कितना होता है, यानी ढाई सौ का पाँच गुना कितना होगा, पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये कितना आएगा, ये आएगा पाँच जीरो जीरो पचपन पच्चीस, पाँच दूनी दस दो बारह। अब ये देखो ढाई सौ लाख से साढ़े बारह सौ पचास लाख रुपया हो गया, तो बोला कितनी वृद्धि हो गई, तो वही चीज़ है। देखो ढाई सौ रुपया मान लो हमारे पास है, बारह सौ पचास हो गया, कितना बढ़ा, तो आप कहेंगे एक हज़ार बढ़ा, यानी एक हज़ार लाख क्या हुआ, बढ़ गया, इसमें से इसको घटा लेंगे ना। अब देखो इतना यहाँ से ऐसे बढ़ रहा है ना, पहले कम होगा बढ़ा है, तो कितना बढ़ा है उसको ऊपर लिखते हैं। जब परसेंटेज निकालना होता है जितना बढ़ा है उसको ऊपर लिखेंगे, कहाँ से बढ़ा है, ढाई सौ लाख, पहले ढाई सौ लाख था ना इनिशियल स्टार्टिंग में, परसेंटेज निकालना है सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, जीरो से जीरो कट गया, पच्चीस चौको सौ, यानी कितना आ जाएगा इसका आंसर चार सौ परसेंट। कितना आ गया चार सौ परसेंट। देखिए कहाँ लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद है ये भी समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर अगला देखते हैं, बीस नंबर लिखा हुआ है, यदि पैकिंग सामग्री की लागत दो परसेंट बढ़ जाती है तो नई पैकिंग सामग्री की लागत कितनी होगी। सबसे पहले हम बात करते हैं पैकिंग सामग्री है कितनी हमारी, इसकी लागत है ना, तो पैकिंग सामग्री यानी पच्चीस परसेंट है, तो टोटल जो ढाई सौ लाख है ना, इसका पहले हम पच्चीस परसेंट निकालेंगे, पच्चीस परसेंट निकाल लेते हैं, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, यानी और सिंप्लीफाई कर लो, दो दूनी चार, दो एक कम दो, दो दूनी चार, दो पंचे दस, ये हमारा आ गया एक सौ पच्चीस बटे दो, एक सौ पच्चीस बटे दो लाख जो है ये हमारा क्या है, ये पैकिंग सामग्री की लागत है। अब बोला है ना कि दो परसेंट बढ़ जाती है, यानी जो एक सौ पच्चीस बटे दो आया है ना, इसी में से दो परसेंट बढ़ाना है, तो दो परसेंट मतलब एक सौ दो बटे सौ कर देंगे, बस इतना आपको सॉल्व कर लेना है। पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस होता है, पच्चीस चौको सौ होता है, दो से काट लो, दो पंचे दस, दो एक कम दो, और इसको सॉल्व कर लीजिए, पाँच एक कम पाँच, और यहाँ पर कितना आएगा पचपन पच्चीस, चार से भाग कर दीजिए, आपका आंसर निकल आएगा चार छंग चौबीस, एक आएगा पंद्रह चार त्रिका बारह, यानी सिक्सटी थ्री पॉइंट में कुछ आएगा, तो यानी ऑप्शन नंबर इसका सी नंबर हो जाएगा।